हम हैं GSU, हम हैं GSU, हम हैं GSU, हम हैं GSU, हम हैं।
सेवा जोहार, Dev Raven Bhalavi. और आज आपको पता है मैं किस मुद्दे के लिए लाइव आने वाला हूँ। मेरी रिसेंटली एक आईडी अभी सस्पेंड हो गई है, जिसका मैं पेज से एडमिन था और उसको तुरंत हटा दिया गया उस आईडी को भी। तो आप सोच सकते हैं कि हमें किस प्रकार से बोलने की जो स्वतंत्रता भारतीय संविधान में दिया गया है उसको किस प्रकार से हमारे सामने से छीना जा रहा है साथियों। और लेकिन हाँ, हम चुप रहने वाले नहीं हैं और हम डरने वाले भी नहीं हैं। इसलिए मेरा आज का टॉपिक था कि Sindhu घाटी सभ्यता को नाम बदला जा रहा है, उसके विरोध में आज मैं लाइव आया हूं और आपके समक्ष मैं कुछ बात रखूंगा जो हमारे आ, कहे हमारे समाज विरोधी, हमारे इतिहास विरोधी जो लोग हैं, लगातार इस प्रकार के जो कदम कर रहे हैं, वो कदम जो चल रहे हैं और जो प्लानिंग जो बना रहा है उसके खिलाफ उनको लग रहा है कि हम बिल्कुल सोए हुए हैं। उनको लग रहा है कि हम कुछ कदम नहीं उठाने चलता रहेगा। तो मैं आपको बता दूं, सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं, Sindhu घाटी सभ्यता का जो नाम बदला जा रहा है और उसका नाम बदल के उसका सरस्वती सभ्यता या सरस्वती संस्कृति उसको बताया जा रहा है। अब आप सोच सकते हैं कि हम जो है, जो tribal जो है वैज्ञानिक विचारधारा का व्यक्ति है, प्राकृतिक विचारधारा का व्यक्ति, प्रकृतिवादी है, और उसकी ही जो सभ्यता है उसको किस प्रकार से नाम बदला जा रहा है। ये जो काम है ये लगातार हो रहा है, मैं आपको बता दूं। और वैसे ही नाम, ये नाम बदलने वाले कौन लोग हैं, आप तमाम लोगों को पता है, जो लगातार नामनगर को जिन्होंने रामनगर किया, अमरकंटक को अमरकंटक जो था नाम बदल दिया गया, उसका नाम था अमरकोट। और वैसे ही आप तमाम लोगों को पता होगा कि आपके क्षेत्र में भी बहुत सारे ऐसे आपके पुराने ऐसे गांव होंगे, ऐसे शहर होंगे जिनका नाम आपके पूर्वजों के नाम पे, जिनका इतिहास जो दिया गया है उनके नाम पे, जिनके इतिहास के नाम पर उनका नाम रखा गया है। कुछ बड़ी विशेषता थी नाम बदलने की या फिर नाम रखने की, लेकिन इन लोगों की जो नाम बदलने की जो विशेषता है उससे क्या क्या वजह है इन लोगों की नाम बदल रहे हैं ये लोग, आपको इस बारे में सोचना पड़ेगा। सर्वप्रथम ये नाम इसलिए बदल रहे हैं क्योंकि इनका अपना कुछ इतिहास बचा नहीं है। भारत जिसे हम गोंडवाना भूभाग, कोयामुरी द्वीप या फिर गंडो द्वीप जिसे कहते हैं, इस भूखंड में इन लोगों के पास कोई इतिहास नहीं है। आज जो नाम बदलने वाले लोग हैं वो नाम क्यों बदल रहे हैं? वो नाम इसलिए बदल रहे हैं क्योंकि उनको अपना इतिहास यहाँ पर कुछ भी नहीं मिल रहा है। जैसे आपने देखा होगा इलाहाबाद का नाम प्रयागराज किया गया, क्यों? क्योंकि आपको पता है एक विशेष संस्कृति का वहां धार्मिक स्थल है, और इसलिए बदला गया क्योंकि इलाहाबाद से उसका कोई संबंध ही नहीं था। उनका जो कुंभ का मेला लगता है उससे उसका कोई संबंध ही नहीं है। मतलब जिनका कोई इतिहास नहीं है, जिनका कोई अस्तित्व नहीं है, वो अपना अस्तित्व बनाने के लिए, अपना इतिहास, नया मनगढ़ंत इतिहास रचने के लिए वो लोग फिर से नाम बदलने की जो प्रवृत्ति रच रहे हैं। आज क्या जरूरत थी Sindhu घाटी सभ्यता, मुझे बताइए क्या वजह है नाम बदलने की इनकी? वैसे ही आपको जानकारी होगी कि ये Sindhu घाटी सभ्यता में जो सर्वप्रथम जो हड़प्पा की जो खोज हुई थी 1921 में, और इसका प्रमुख माना जाता है जिसके निगरानी में हुई थी साहनी, दयाराम साहनी जी।
और नदी जो रावी नदी के किनारे ये हड़प्पा सभ्यता थी और अभी वर्तमान समय में ये पाकिस्तान में है, माउंट गौरी जिला में, पाकिस्तान में। ये पहला स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पहला खोजा गया था, हड़प्पा। सेकंड अगर हम देखें 1922 में रखलदास बनर्जी ने सेकंड नंबर पे ये खोजा, जिसको हम कहते हैं मोंदो जोड़ो। हमारे Gondi में शब्द इसको कहते हैं मोंदो जोड़ो, लेकिन इसका बाद में नाम परिवर्तन हो गया मोहनजोदड़ो। और ये सिंधु नदी के है। सिंधु को आपको पता होगा, सिंधु नाम डायरेक्ट सिंधु नहीं पड़ा, सिंधु से पहले था इंडस। इंडस आपको पता होगा, इंडस civilization आपने शायद पढ़ा होगा। सिंधु नदी के पहले इसका इंडस या इंदूस था, और उसके बाद इंदूस, इंडस के बाद सिंधु आए, और सिंधु के बाद नाम बदल के आया हिंदू। तो मतलब लगातार ये बदलने वाली प्रवृत्ति चल रही है। लेकिन ये बदला क्यों जा रहा है, इसका कारण यही है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता की जैसे ही खोज हुई थी 1921 में, तो 1921 में जैसी खोज हुई थी और कुछ यहाँ पर विभिन्न प्रकार के धर्म के जो लोग रहते थे, जो अपनी अपनी एक अवधारणा बना लिए थे, जैसे ईसाइयों ने अपनी अवधारणा बना लिए थे, इस्लाम के मानने वाले लोगों ने अपनी एक अवधारणा बना लिया था कि गॉड ने बनाया है या फिर हम तमाम लोग डायरेक्ट इस दुनिया में डायरेक्ट मुस्लिम आया है इस प्रकार की। और ईसाइयों ने भी अपनी एक अवधारणा बना ली कि एक हफ्ते में यीशु मसीह ने सात दिन में पूरा रचा है। हिंदू धर्म में भी इसी प्रकार से कि सत्य सनातनी लोग हैं, डायरेक्ट ईश्वर ने हमें फलानी फलानी जगह जन्म दिया। तो इनकी जो अवधारणा थी वो एक दिन में ही पूरी अवधारणा क्षीण हो गई थी 1921 में, जब ये पता चला कि सिंधु घाटी सभ्यता नाम की एक सभ्यता है जहां पर प्राचीन आदि अनादि काल से रहने वाले आदिवासी लोग रहते हैं और उनकी अपनी संस्कृति है, और वहां पर विभिन्न प्रकार की जो भाषा इस्तेमाल की गई है वो बाकी सभी धर्मों की भाषा से बिल्कुल अलग है। मतलब सबसे प्राचीन हम सिद्ध हो गए। और वहां पर जो इतिहास निकल के आया, नए नए चीजें, जिसे आ, हम अगर ये समझें तो सर्वप्रथम जिसको हम समझें तो यहाँ पर कांस्य सभ्यता जिसे कहा जाता है, सबसे पहला कांसा का इस्तेमाल जहां पर हुआ, जहां सबसे पहले नगर बने, तो तमाम लोगों की जो विभिन्न प्रकार की अवधारणाएं तो बिल्कुल ध्वस्त हो गई। तो जब ये ध्वस्त हो गई तो उन लोगों ने जानबूझकर ये एक षड्यंत्र रचा गया कि जो हड़प्पा सभ्यता है और मोहनजोदड़ो जो है, इसको जानबूझ के पाकिस्तान में देश बांटते समय पहुंचाया गया। कहाँ? पाकिस्तान के हिस्से में। क्योंकि अगर वो धोखा से इंडिया में होता तो यहाँ के जो मूल नेटिव जो पर्सन है, मूल मालिक जो tribal है, कहीं ना कहीं उसकी फिर वो खोजा भी निकल लेते, जैसे हम करते ही रहते हैं विभिन्न प्रकार के, चाहे अमरकंटक चले गए, दादा कंगाली दादा जिन्होंने इतनी कुछ चीजें बताया, अमर अमरकोट जिसे हम कहते हैं, उसी के बाद चौड़ागढ़ के बारे में हमने खोजबीन निकाला। तो ऐसे ही हम छोटे छोटे स्थान की जो खोजबीन कर रहे हैं, वैसे ही हम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में भी कुछ नया निकाल लेते, बहुत सारी चीजें पढ़ लेते। तो उस चीज का डर इन लोगों को लगातार सताता गया, इसलिए उनने ये देश आजादी के समय सबसे मुख्य बात यही थी कि अगर अपना इतिहास और अगर धर्म पाखंड अगर यहाँ पर जमाना है तो कहीं ना कहीं हमें ये सिंधु घाटी सभ्यता को अलग करना पड़ेगा। इसलिए जानबूझकर पाकिस्तान भी अलग किया गया था, जो पाकिस्तान के दो जिले में हड़प्पा और मोन हड़प्पा स्थल और मोहनजोदड़ो स्थल जहां पर है।
तो साथियों, आपको मूलतः एक जानकारी दे दूं कि ध्वस्त जो सिंधु घाटी सभ्यता है, जिसमें हमारी पहचान है, जिसे आज हमारी पहचान के एक एक चीज मिले हुए और आज जिसे लोग बदल रहे हैं, वहां पर जो भाषा, जो लिपि थी, वहां किसकी लिपि थी, किसकी भाषा थी, आपको पता है? पूरे दुनिया के जो वैज्ञानिक है, जो जमीन में आज रहकर विभिन्न चीजों के लगातार उनके बारे में खोज करते रहते हैं, कई प्रकार की सभ्यता निकल रही है। जैसे सभ्यता में भी हमने देखा है कि हड़प्पा हो गया, मोहनजोदड़ो हो गया, कालीबंगा हो गया, लोथल हो गया, और धोलावीरा हो गया, राखी गढ़ी हो गए, भिनडाना हो गया, और मिस्र की सभ्यता हो गई, और मेसोपोटामिया की हो गई, मेहरगढ़ की हो गई, सुमेरियन हो गई। ये विभिन्न प्रकार की सभ्यता, इनसे भी सबसे प्रमुख जो सभ्यता थी वो थी हड़प्पा सभ्यता। और हड़प्पा सभ्यता में मुख्यतः जो चीज निकल के आई वो मुख्यतः आपको पता होगा सबसे प्रमुख चीज है, जहां हमने देखा कि आदिवासियों के जितने भी समुदाय हैं वहां पर जो स्त्री के बहुत सारे आभूषण पहने हुए स्त्री वहां पर निकली, और उससे समझ में आता है और उससे बहुत सारी चीजें जो भूवैज्ञानिकों ने बताया कि हाँ स्त्री प्रधान देश था, मातृ शक्ति प्रधान देश था या नगर था, जहां पर जो वहां की महिला है उनका वर्चस्व था, महिला को पुरुष से ऊपर माना जाता था। जैसे आज पितृसत्तात्मक समाज चल रहा है, उस समय मातृसत्तात्मक था। तो आप देख सकते हैं किसकी संस्कृति का हिस्सा है। जो लोग ये कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में आदिवासियों का कोई लेना दे, देना नहीं है, सत्य सनातन धर्म के लोगों का है, पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर धर्म के लोगों का है, उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि महिलाओं की सबसे ज्यादा जो वैल्यू है, महिलाओं को सबसे ज्यादा जो मानने की जो प्रथा है, या फिर महिलाओं को सबसे ऊपर वैल्यू देने की जो व्यवस्था है, वो किन की है? वो यहाँ के ट्राइबलों की, और आज भी देखने को मिलती है। अगर जिनको लगता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में हम, आप देखिए अपने कल्चर में, वहां पर जो महिलाओं ने जिस प्रकार के जो कड़े पहने थे, आज भी हमारे भील समुदाय की महिलाएं पहनती है। वहां पर जो सिंह मोहर दाढ़ी, सिंह मोहर जो जिसमें सिंग लगाया गया था, उसके बारे में मैंने आज गूगल में पढ़ रहा था, तो उसमें सिंधु घाटी सभ्यता में लिखा है कि वो तीन मूड़ वाले व्यक्ति था वहां पर। उनको ये भी पता नहीं कि सिंह मोहर किसे कहते हैं। जो लोग हमारी संस्कृति को, हमारे इतिहास को, हमारी सभ्यता को आज तक नहीं जान पाए, वो लोग आज नाम बदल रहे हैं। सरस्वती नाम जो रख रहे हैं, क्यों रख रहे हैं वो? उनका रेफरेंस ये है सरस्वती नाम रखने का कि सिंधु घाटी सभ्यता के 1500 केंद्रों को खोजा गया और उसमें 925 केंद्र जो है सरस्वती नदी के किनारे। तो इसका मतलब आप उसका सरस्वती सभ्यता कर दोगे। वैसे ही उसको सिंधु सभ्यता कर दी सिंधु नदी की घाटी पे होने की वजह से। लेकिन मूलतः वहां पर जो समुदाय रहता था, वहां जो नेटिव पर्सन रहते थे, उनकी भाषा में उस सभ्यता का नाम क्या था वो आपने कभी खोजने की कोशिश नहीं किया गया। जैसे ही आदिवासियों को जो नाम दिया गया है दूसरे ने दिए, और उसको उस नाम को हमने एक्सेप्ट किया, और जिसमें 900 से ज्यादा आदिवासी समुदाय को हम जिसमें संबोधित करते हैं, tribal बोलते हैं, आदिवासी बोलते हैं।
लेकिन उसमें ही हमारे आदिवासियों में ही जो अपने अपने समुदाय में उस चीज को, जैसे मैं Gond समुदाय से मैं अपने आप को कोई तुर बोलता हूँ, जो भील समुदाय का व्यक्ति वो अपनी जो नेटिव भाषा में, भीली भाषा में कुछ बोल सकता है। मतलब इन लोग ये इन, इनको वहाँ के नेटिव पर्सन क्या सोचते हैं, उनका अपना नाम क्या है, उनके अपने नगर का नाम क्या है, उससे लेना देना ना रखते हुए ये अपनी चीजें, अपना इतिहास बनाने के लिए, मनगढ़ंत इतिहास बनाने के लिए उसका नाम परिवर्तित कर रहे हैं, जैसे बाकी जगह का किया है। और एक चीज आपको दिमाग में डाल लेना है, नाम बदलता है तो इतिहास भी बदल जाता है साथियों। नाम में ही बहुत कुछ इतिहास छुपा होता है। अगर आज सिंधु घाटी सभ्यता का नाम परिवर्तित हो जाता है, अगर सरस्वती सभ्यता और संस्कृति, सरस्वती संस्कृति रख दिया जाता है, तो मुझे बताइए जो tribal नेटिव पर्सन जो मेरे वीडियोस देख रहे हैं, जो वीडियो शेयर भी कर रहे हैं, उन लोगों से मैं कहना चाहता हूं, अगर उसकी सर, सरस्वती संस्कृति या सरस्वती सभ्यता कर दिया जाएगा तो आप अपना क्या इतिहास वहां दिखाओगे? मैं ये पूछना चाहता हूं नाम परिवर्तित करने वाले लोगों से कि सरस्वती सभ्यता सिर्फ एक नदी के किनारे होने के बाद उसका नाम आप नदी के हिसाब से नहीं रख सकते। उसकी मूलतः जो पहचान उसको आपको बरकरार रखना पड़ेगा, और नहीं रखोगे तो हम तो आंदोलन करेंगे, क्योंकि वहां से हमारा इतिहास जुड़ा हुआ है। और हमारा इतिहास इस प्रकार से जुड़ा हुआ है कि वहां जो लिखी हुई जो भाषा है, दुनिया के कोई वैज्ञानिक नहीं पढ़ पाया, लेकिन हमारा, हमारे जो पुरखा रहे दादा मोतीरामन कंगाली, लिंगोवासी दादा मोतीरामन कंगाली जी, जिन्होंने वहां की लिपि को अपने Gondi पारसी में पढ़ के दिखाया, और उन्होंने सबको चैलेंज भी किया कि अगर आप यहाँ की जो लिपि है, यहाँ की जो भाषा उसको पढ़ना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको Gondi भाषा का अध्ययन करना पड़ेगा और उसी के माध्यम से आप पढ़ सकते हैं। बाकी दुनिया की कोई भाषा नहीं है जिसके माध्यम से आप पढ़ सकते हैं। तो जहां पर हमारा अस्तित्व है, जहां भाषा हमारी लिखी हुई है, जहां पर सिंहमोहर धारण किए हुए, जहां ऊपर सब पूरे वर्ड लिखे हुए, जिसका मतलब ही होता है कि आंधी पुणे मुठुआ पांधी पारी कोपार लिंगो, जो कोया पुनेम के व्यवस्थापक रहे हैं, जिन्होंने उस सभ्यता को, उसमें प्रश्न में पूछा था कि इस सभ्यता को व्यवस्था व्यवस्था किसने बनाया, किसने बसाया, आज तक उसका नाम नहीं निकल के आया। लेकिन कभी खोजने की कोशिश नहीं किया कि जो वहां सिंह मोहर धारण किया हुआ व्यक्ति, जैसे लोग शिव कह रहे हैं, भाई शिव और शंभू का एक अलग हिस्ट्री है। जो पांदी पारी कुपार लिंगो है, जिनको अभी कुछ वी एच यू के कुछ स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आया था, वो बोल रहे थे कि कुपार लिंगो भी बाहर का है बोले। मैं उन लोगों के समझाना चाहता हूं कि जिस सिंधु घाटी सभ्यता का नाम परिवर्तित किया जा रहा है, उस सभ्यता में Gondi फारसी से लिखी हुई एक एक लिपि है, चित्रकला हमारा है वहां पर, वहां पूरा हमारा इतिहास मिलता है। वहां पर जो आपको रथ नहीं मिला, वहां पर आपको छकड़ा मिला है। और आपको पता है रहकी छकड़ा और गाड़ी ये कौन इस्तेमाल करता है, ये हमने इस्तेमाल किया है। और मैं आपको बता दूं, इतनी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए कि क्या है वो सभ्यता। आपको बता दूं, विश्व की सबसे विशाल विकसित सभ्यता में से एक है, जहां सर्वप्रथम कांसा का इस्तेमाल किया गया, प्रथम बार जहां नगर बने, जहां जिसे बार बार उजाड़ा गया। और कौन उजाड़ रहा है वो आपको वही लोग उजाड़ रहे हैं जो अभी भी जिनके बच्चे कहें जो नाम बदलने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हीं के पुरखों ने भी उस सभ्यता को उजाड़ने के लिए बार बार कोशिश किया गया, जहां पर अद्भुत जल विकास प्रणाली थी। आज भी सूखा पड़ जाता, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता में हर चीज, चाहे नाली से लेके सड़क से लेके स्नानागार से लेके पूरी एक व्यवस्थ-, व्यवस्थित चीज थी। जहां कृषि प्रधान, कृषि की प्रधानता थी, जहां गेहूं, ज्वार, राई, मटर और ऐसे विभिन्न प्रकार की फसल की यहाँ खोज की गई थी। और इस पे हम कभी विचार नहीं करते कि हम राई, मटर चाहे ज्वार हो, इनको हम कब से खेती में इस्तेमाल कर रहे हैं, शुरुआत कैसे हुआ होगा, इसमें हम कभी विचार नहीं करते। अगर विचार करेंगे तो हमें ये समझ में आएगा कि सर्वप्रथम जो राई हो, चाहे गेहूं हो, चाहे ज्वार हो, ये एक जंगली फसल थी और जंगली फसल को हमारे ही पूर्वज ने उसको खाने योग्य समझा और उसका फसलीकरण किया, जमीन में बोना शुरू किया, एक एक बीज जंगलों से लाकर उसको फसल के रूप में इस्तेमाल किया, तब जाके हम आज गेहूं, मक्का और बाकी चीजें खा रहे हैं। ये कौन थे जिन्होंने खोज किया, इसके बारे में कभी पुस्तकों में नहीं दिया है और कभी जानने की कोशिश भी नहीं की गई। क्यों? क्योंकि इससे हमारा इतिहास निकल के आता है। क्योंकि आधे से ज्यादा बड़ी जिस सोच के देखिए आप, 1921 से पहले और उस समय की जो सभ्यता निकल के जो अभी खोज, खोजा गया है, निकाला गया है, वो इतनी विकसित है कि आज भी हम उतना विकसित नहीं, आज भी हम व्यवस्थित नहीं रह पा रहे हैं। और वो उस समय व्यवस्थित हो चुकी थी, कितनी आगे निकल चुकी थी, मतलब वहां रहने वाले लोग कितना माइंडेड नहीं रहे होंगे, कितनी चीजों की खोज नहीं की है उन लोगों ने। वहां पर तो मुख्य ये भी समझ में आया था कि वहां जो हाथी, घोड़ा, मुर्गे और इसके साथ बैल, गाय, ये तमाम चीजें वहां पर पाई गई। आप सोच सकते हैं, आप सर्वप्रथम ये, अ, एसएससी के जो एग्जाम होते हैं उसमें पूछा भी जाता है कि सर्वप्रथम जो इंसानों ने पालतू किसे बनाया था, तो उसमें कुत्ता को बनाया था। आप सोच सकते हैं कि कुत्ता भी जंगली रहा होगा, उसको भी पालतू बनाया, गाय भी जंगली रही होगी, उसको भी पालतू बनाया। किन किन चीज-, मतलब मैं ये सब बताने के पीछे मेरा उद्देश्य ये है कि हमारे पुरखों ने बहुत मेहनत किया है, बहुत मेहनत करके सिंधु घाटी जैसी बहुत सारी सैकड़ों सभ्यता बसाया है और उसको आए थे जो लोग, विदेशी लोग, आक्रमणकारी लोग आए थे, आकर उस सभ्यता को अपने नाम रजिस्टर्ड कर रहे हैं, उससे अपना इतिहास मिला रहे हैं जिनका उससे कोई संबंध ही नहीं है। तो सगा साथियों, आगे मैं बता दूं आपको सेकंड चीजें कि वहां पर कुछ लोगों का ये भी रेफरेंस उसमें दिया गया था कि यहाँ जो आदिवासी जो लोग हैं वो बाहर से आए हैं। जैसे अभी मैं, अ, राहुल कन्नाके जी के यूट्यूब चैनल में मैंने देखा, एक पोस्ट देखा था, उस, उन्होंने डाला था कि मैं आज लाइव आने वाला हूं करके। उसमें नीचे कोई मिश्रा भाई था, उसने कमेंट किया और बोला कि तुम आदिवासी बोले, अ, अपने बकरबाजी बंद करें और ये फालतू का चीजें बताना बंद करें। तो उसमें राहुल कन्नाके जी ने उनके अलिफ ब्रिज चैनल में पूछा भी था, बोले क्या, क्या बकवास है इसमें, क्या झूठ बोला मैंने बोले। तो उसको मैं ये भी जवाब देना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से, वहां पर भी मैंने जवाब दिया था जो ये बोल रहा था कि तुम आदिवासी बोले अफ्रीका के हो, यहाँ पर क्यों अपना वजूद बता रहे हो। उसको मैं बताना चाहता हूँ ऐसे बेवकूफ लोगों को जो आपको बोलते हैं कि तुम बाहर के हो, आदिवासी अफ्रीका के हो, तुम इंडिया में क्या कर रहे हो, इन लोगों को जवाब दो।
जो इस प्रकार के उल्टे सीधे सवाल करता है उससे पूछो कि सबसे पहले ये बता कि वर्तमान समय में हिमालय लगातार बढ़ता जा रहा है, शायद आपको जानकारी होगी, हिमालय की हाइट लगातार बढ़ती जा रही है। उससे पूछो कि हिमालय की जो हाइट है बढ़ क्यों रही है। उससे पूछो कि हिमालय का निर्माण कैसे हुआ है। जब ये तमाम चीजों पे अध्ययन करेगा ना, तब उसको समझ में आएगा कि एक समय पहले जो भूखंड अलग अलग हुए वो एक साथ थे। सुपर कॉन्टिनेंट हम जिसे कहते हैं, पेंजिया, गोंडवाना लैंड जिसे हम कहते हैं, वो धीरे धीरे जब खिसकना शुरू हुआ, प्लेट का खिसकने से लगातार जो हमारा भूखंड है जिसमें हम अभी बैठे हैं, कोयामुरी द्वीप जिसे आज इंडिया और भारत कहते हैं, ये जब धीरे धीरे खसका और जब इधर आके हिमालय और जो बाकी प्लेटें हैं जब आपस में टकराई तो हिमालय जैसे पर्वत का निर्माण हुआ। तो हम कहीं बाहर से नहीं आए, हमारा भूखंड ही खिसक के यहाँ पर आया है। हम अपनी जमीन में पहले भी थे, आज भी है और हमेशा रहेंगे। ऐसे लोगों को जरूर जवाब दें और इसके बारे में जरूर अध्ययन करें और इसका खुल के विरोध करें। जो लोग आज हमारे सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता का नाम परिवर्तित करने के लिए इस प्रकार से उल्टी सीधी मनगढ़ंत बातें कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं सगा साथियों कि पांदी पारी कोपार लिंगों को भी ये लोग गलत प्रकार से प्रस्तुत करते हुए उन्होंने कहा कि जो गोटुल प्रणाली है इसमें भी युवा युवतियों के बारे में कुछ मनगढ़ंत और अभद्र भाषा का प्रयोग किया है। इसका भी मैंने देखा कि किसी ने भी कहीं विरोध नहीं जताया गया। इसका कारण ये है कि यह लोग लगातार हमारी चीजों को बदलते जा रहे हैं और गलत प्रकार से प्रस्तुत करते हैं और हमारे युवा साथी उसका विरोध नहीं कर पाते और विरोध ना करने की वजह से इनका श्रेय बढ़ता है और उस चीज को ये लगातार सही साबित करने के लिए आगे जाते हैं, लिख देते हैं। और हमारे लोग जो लिख लेते हैं उसको बिल्कुल सही, बिल्कुल सौ परसेंट सत्य समझ के उसको एक्सेप्ट करके उसको मान लेते हैं। हर लिखी हुई चीज सत्य नहीं होती, आपको उसके पीछे विश्लेषण करना पड़ेगा, तर्क करना पड़ेगा। और महाराष्ट्र में अभी देखे हमने कि सिंधु घाटी सभ्यता का नाम जो बदला जा रहा था तो सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में इसके विरोध हुए। मैं चाहता हूं कि जगह जगह युवा साथी विरोध करें, क्योंकि उससे ही हमारा वजूद है। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जब खोज हुई, उसके बाद जब लगातार डीएनए की जो रिपोर्ट आई रिसेंटली 2018 में, जब ये बताया गया कि विदेशी व्यक्ति कौन है और देसी कौन है, जब ये डीएनए टेस्ट हुआ तो आधे से ज्यादा लोगों की तो नींद उड़ गई और उल्टा सीधा इतिहास वो बताने लगे। उसमें भी कहा कि यहीं से जो आर्यन जो नस्ल के लोग हैं उन्होंने कहा कि हम यहीं से बाहर गए थे, जबकि यहाँ से उनका कोई संबंध नहीं है। लेकिन जब डीएनए में बोला गया कि तुम विदेशी हो, इस भूखंड में तुम आक्रमणकारी लोग हो, यहाँ पर तुम जबरदस्ती आके कब्जा किए हो, तो उन लोगों ने गलत प्रकार से प्रस्तुत करना चालू और लगातार उनकी रिसर्चें चालू है। लेकिन हम अपने आप को साबित करने के लिए आज सिर्फ अपने गांव और जिला स्तर में ही सिर्फ बैठ के एक छोटा विचार कर रहे हैं। हमें भी बड़े स्तर पर अपने अस्तित्व को बचाने के लिए जमीनी स्तर पे जो पुरातात्विक विभाग है वो बिल्कुल ईमानदारी से काम नहीं कर रहा है, तो कहीं ना कहीं हमारे ही युवाओं को ऐसी चीज़ों में पीएचडी करके हमें ही खोज करने के लिए निकलना पड़ेगा, अन्यथा हमारी चीज़ों को ये नाम बदल के फिर से अपना लेंगे और हमें ही विदेशी ठहरा देंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं यही संकेत आपको देना चाहता था कि सिंधु घाटी सभ्यता का अगर नाम परिवर्तित किया गया तो इसका हम खुल के विरोध करेंगे। अगर सही मायने में आपको नाम परिवर्तित करना है तो वहाँ की लिपि हुई भाषा को, जो लिपि है, चित्रित चित्र के रूप में जो लिखी भाषा है, उसको पढ़कर, पढ़ने के पश्चात हुआ वो क्या नगरी थी जहाँ पर पांदी पारी कोपार लिंगो और जहाँ पर Gondi पारसी जो भाषा मिली, उसके हिसाब से उसी का अगर आपको नाम चेंज करने है तो आप उसका कोया संस्कृति कर सकते हो, लेकिन सरस्वती संस्कृति का मैं पूर्णतः विरोध करता हूँ। वैसे ही इसको सिंधु घाटी सभ्यता किया गया, जबकि मुख्यतः हड़प्पा स्थल का ये पूरा परिक्षेत्र मिला था, तो इसका पूरा नाम हड़प्पा संस्कृति ही रहना था। जैसे कि इसमें मोंदो जोड़ो, इसका मतलब ही होता है प्रांतों का टेला। हमारी ही Gondi भाषा में अधिकतर चीजें वहां पर इस्तेमाल की गई है और लगातार बदलते जा रहा है। तो आज मैं आपके सामने लाइव आया हूँ और दो आईडी ब्लॉक हो गई, उसके बाद लाइव। वो मेरे साथ कैमरामैन के रूप में छोटी सिस्टर मोना Bhalavi है और इधर मम्मी बैठी हुई है और ये जो मैं खड़ा हूँ ये मेरा घर है और यहाँ पर महुआ सूख रहा है। और मैं जिस जगह रहता हूँ, आपको पता है जहाँ आदिवासी रहते हैं वहाँ जंगल है और जहाँ जंगल है वहाँ आदिवासी रहते हैं। मतलब आदिवासियों ने ही जंगलों को सुरक्षित किया। ये मेरा पूरा गांव का एक साइड जंगल है, आप देखिए। और हमें जंगलों के किनारे ही रहना पसंद है। विकास के नाम पर आज इनको जो उजाड़ा जा रहा है उसका हम पूर्णतः विरोधी है। सेकंड चीज है, इसी में आपको बता दूं कि उसमें एक चीज और बताया गया है कि यहाँ पर शिव के बारे में अधिकतर देखना आपको शिव और नाग के बारे में गलत प्रकार की अवधारणा उसमें दी गई है। तो आप तमाम लोगों को सिंधु घाटी सभ्यता को समझने से पहले पांदी पारी गोपाल लिंगों को समझना पड़ेगा और शिव जो शंभु है, संयुग भू सेक, पांच भूखंड का मालिक, अट्ठाईस शंभू सेक के बारे में पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आप किसी किसी के सामने इस बारे में अपने पूर्णता से या फिर पूरे नॉलेज के साथ अपने विचार को प्रस्तुत कर सकते हैं। और अगली चीजें मैं बता दूं, नेक्स्ट चीजें यहाँ पर दी हुई है कि वहां पर लिखी हुई जो भाषा है, आपको पता है हमारी दिशा घूमने की दिशा किस प्रकार से, बाकी लोग कैसे घूमते हैं और हम कैसे घूमते हैं। हमारी जो गोंडवाना की जो घड़ियां हैं वो किस प्रकार से घूमती है, अगर आप उनका दिशा देखेंगे तो प्रकृति की दिशा के अनुसार वो घूमती है। तो इसी प्रकार से हमारी सब लोग इस प्रकार से लिखते हैं हिंदी को, ये को, कोई भी लैंग्वेज हम इधर से लिखते हैं, लेकिन जो हमारी लैंग्वेज है उसको इधर से लिखा जाता है Gondi को। तो ये तमाम प्रकार की चीजें वहाँ पर कई प्रकार के हमारी चीजें मिली हुई है, चाहे लिपि हमारी हो, पांदी पारी कोपार लिंगो का जो वहाँ पर मिला है वो हमारा ट्राइबलों का है। वहाँ पर जो स्त्रियाँ मिली है भील समुदाय की, जिस प्रकार से जेवर महिलाएं पहनती थी उनका वहाँ पर मिला है। सिंह मोहर धारण किए हुए जो लोग हैं वो वहाँ पर हमारे मिला है।
और वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो निकली हुई है वो तमाम चीज़ें ट्राइबलों की मिली हुई है। इतनी कुछ मिलने के बाद आदिवासियों की दूसरे समुदाय के लोग जिनका एक कौड़ी का कुछ नहीं मिला, वो अपने पुरखाओं के नाम पर सरस्वती सभ्यता रखने की कोशिश कर रहे हैं। ये बिल्कुल गलत है। और जितने भी जगह नाम परिवर्तित किया जा रहा है, मैं ये चाहूँगा कि जितने भी युवा शक्ति इसका खुलकर विरोध करें। अगर आप विरोध नहीं करोगे तो आपका इतिहास मिटेगा, और जिसका इतिहास मिट गया तो उसका आगे वाला भविष्य भी कुछ नहीं रहेगा। आने वाले समय में आपको भी शरणार्थी घोषित करके इस भूखंड में रहना पड़ेगा। करना चाहता हूँ, यही आग्रह करता हूँ कि आप अभी भी वक्त है, विरोध जताना शुरू करें, खुलकर विरोध करें। अगर हम विरोध नहीं करेंगे तो हमारी एक एक चीज़ों को लगातार जो अभी बदलते, बदलने की जो कोशिश किया जा रहे हैं वो लगातार बदलते रहेंगे। जैसे Sindhu घाटी सभ्यता का नाम जो बदला है, और इसी के साथ साथ बहुत सारी शहरों के नाम बदल गए हैं। तो अगर हम आज से इस वीडियो के माध्यम से आप मेरे साथ ये प्रण लें या फिर ये शपथ लें कि आपका जो गांव है वो किस पुरखे के नाम पे रखा गया है, आपका जो ब्लॉक है किस पुरखे के नाम पे, आपका जो जिला है आपके किस पुरखे के नाम पे है, ये खोजने की जिम्मेदारी आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दे रहा हूँ। और ये जिम्मेदारी मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ कि मैं जिस खुटिया झंझरिया में हूँ, ये खुटिया झंझरिया नाम क्यों पड़ा, तहसील Chindwara जिला Chindwara है तो Chindwara नाम क्यों पड़ा, और मेरे Chindwara में और मेरे गांव में मेरे पुरखाओं के द्वारा बसाया गया या फिर जो सांस्कृतिक धरोहर स्थल है उन स्थलों को संरक्षित कैसे करना है और उन स्थलों को जो गुप्त हो चुके हैं उनको पुनः सबके सामने कैसे लाना है, ये जिम्मेदारी मेरी है, मेरे क्षेत्र की। और आप तमाम युवा साथी इसमें कहना चाहता हूँ कि जैसे मैं अपने क्षेत्र में, आपने देखा होगा इससे पहले मेरे बहुत सारे वीडियोस थे जिसमें Chindwara जिले में जो हमारे सांस्कृतिक धरोहर स्थल है, जो हमारे पुरखाओं के स्थल है, जिनको छुपाया गया था, ख़त्म करने की कोशिश किया जा रहा था, उनको हमने जा जा के खोज खोज के निकाला। अगर कोई उसका विरोध कर रहा था उसका डट के हमने उसके सामने मुकाबला भी किया। तो मैंने तो अपनी जिम्मेदारी निभा ली अपने क्षेत्र की। मैं तो सभी जगह नहीं जा सकता, सभी जगह के सांस्कृतिक धरोहर स्थल को नहीं बचा सकता, लेकिन हाँ, इस वीडियो को देखने वाले आप तमाम युवा साथी अगर मेरे साथ ये प्रण ले ले, आज ये शपथ ले ले कि अपने क्षेत्र के, अपने जिला के तमाम सांस्कृतिक धरोहर स्थल जिनको बदला गया है या जिनको छुपाया गया है या जो आज दफन हो चुके हैं, चाहे वो नाम हो, उसको पुनः खोज के हमारे समाज के सामने रखेंगे। अगर आपने यह काम कर दिया तो मेरा एक काम आसान हो जाएगा साथियों। और ऐसे ही युवाओं को आज इस गोंडवाना भूभाग, इस आदिवासियों का जो समुदाय कि आज ऐसे युवाओं की ज़रूरत है। आप आज ही के दिन से ये शपथ लें और जगह जगह जाएं और वहाँ लाइव वीडियो बनाएं और लिखें जिस जगह पे आप गए हो वहाँ किस राजा का, किस पुरखा का महत्वपूर्ण स्थल है। जैसे हमने आपको देवगढ़ से लेके Chindwara लोकल पोला ग्राउंड में जो हमारे मुठुआ बाबा को छुपाया गया था उसको लेकर, और जगह जगह जहाँ जहाँ मंदिर बने हुए हैं, मस्जिद बने हुए हैं, ऐसी बहुत सारी जगह जहाँ आदिवासियों के स्थल थे, जहाँ आसाराम बापू ने कब्जा किया हुआ है, आधे से ज़्यादा आदिवासियों के स्थल थे, ऐसी जगह जा जाके हम खोज के सबके सामने निकाल रहे हैं। आप आज तमाम युवा साथी से यही निवेदन करता हूँ कि अगर आप इस काम को अपनी पढ़ाई के साथ साथ, अपने काम के साथ साथ अगर इस काम को अपनी जिम्मेदारी समझ के करना शुरू कर दिए तो मेरा ये काम आसान हो जाएगा और हम पुनः अपनी खोई हुई संस्कृति, खोए हुए धरोहर स्थल और खोया हुआ इतिहास को सबके सामने प्रस्तुत करेंगे, क्योंकि अभी तक हमारा इतिहास हमारे समक्ष मौखिक रूप से प्रस्तुत किया गया था, रेला पाठा के माध्यम से हम तक पहुंचा। हमारे जो सियाने हैं, दादा दादी, मम-, मम्मी पापा, जो शादी में गेहूं काटते समय, रोटी बनाते समय या फिर कोई भी शादी विवाह के समय, चाहे एक बच्चा पैदा होता है जब सूदक के समय जो गाना गाते थे, जो सूदक जो गाना गाते थे, उसमें भी हमारा इतिहास छुपा हुआ है। तो सिर्फ हमारा इतिहास लिखा नहीं गया, हमारा इतिहास जो आदिवासियों का जो इतिहास, इतिहास है वो रेला पाटा और गीत के माध्यम से एक दूसरे की जुबान तक पहुंचाया गया है। और अब सिर्फ जुबान तक पहुंचाने की बनती नहीं, अब हम उसको लिखी, लिखेंगे। और सबसे बड़ा बेनिफिट हमारा ये हुआ है कि हमारा इतिहास नहीं लिखा गया, इसीलिए इन विदेशी आक्रमणकारियों ने उसको नहीं पढ़ पाया, इसलिए अपने मन से मनगढ़ंत हमारा इतिहास गढ़ने की कोशिश किया गया। लेकिन बहुत बड़ी बेवकूफ़ी के ने ये पकड़ा गए, कई प्रकार से बदलने की कोशिश किया गया इतिहास को, लेकिन ये लोग पकड़ा गए। और हम, हम लोग उन लोगों को बताते हैं कि भैया ऐसा नहीं ऐसा है, शंभू ऐसा नहीं थे ये है, भीमाल पैन ऐसा नहीं है ये थे भीमाल पैन, हनुमान जिसको आप बोलते हैं, महिषासुर कौन थे, रावण पैन कौन थे, ये तमाम इतिहास हम इनको बताते हैं। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने सिर्फ थोड़ा बहुत देखा है और हम लोगों ने तो सुना है, और हमारे सांस्कृतिक धरोहर स्थल अभी तक जीवित है, जिसका ये लोग राक्षस खलनायक की भूमिका बताते हैं, जिसको ये लोग उल्टा सीधा बोलते हैं, उसको तो हम बरसों से पूछते आ रहे हैं और आज भी पूछते हैं। इसलिए आपसे निवेदन है कि हमारे पुरखों ने लिखा नहीं, ये अच्छा किया क्योंकि ये लोग बदल देते, लेकिन अब हम पुनः शिक्षित हैं, जागरूक हैं, हम लिखेंगे हमारे इतिहास को और पूरी दुनिया के सामने रखेंगे। जिस मनगढ़ंत चीज़ों को ये हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं, हम इनको ओरिजिनल चीज़ें प्रस्तुत करके दिखाएंगे। हम इनको बताएंगे कि भाषा का निर्माण कैसा होता है और हमारी भाषा, हमारी पाना पारसी, Gondi पारसी भाषा जो विश्व गोंडवाना संस्कृति, विश्व संस्कृति की जननी है, उस भाषा जो विश्व संस्कृति की जननी, उस भाषा को बनाया कैसे गया था, हमारे पुरखे ने कितनी मेहनत से गोयदांडी, जिसे हम डमरू कहते हैं, डमरू की आवाज़ से किस प्रकार से हमारी भाषा का निर्माण हुआ, उन तमाम चीज़ों को हम इनके सामने रखेंगे और बताएंगे कि बाड़ा खड़ी के निर्माता हम हैं। हमारी Gondi भाषा से इस भूखंड की और विदेशियों की, विदेशी जो लोग हैं उनकी आधे से ज़्यादा भाषा हमारी भाषा से कॉपी करके और नकल करके बनी है। तो साथियों, हमारा इतिहास महान था, महान है और इसको और महान करने के लिए आप तमाम साथियों को ज़रूरत है। और पुनः आपको याद दिला दूं, मैं आज का इस वीडियो बनाने का मकसद था कि हमारा जो सांस्कृतिक धरोहर जो स्थल है, हमारा ऐतिहासिक स्थल है, जिसको बदलने की नाकाम कोशिश ये लोग कर रहे हैं, उस स्थल का खुल के विरोध करें, नाम ना बदलने दें और उसका जो वास्तविक नाम है वहाँ जाएं, बोर्ड गड़ा दें और बड़े बड़े अक्षरों में लिख दें कि फलाना फलाना स्थल है, नाम बदलने की कोशिश करने वालों को कुछ भी होगा उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे। क्योंकि भाई जिस दिन अपनी उसमें आ गए ना हम, इनको सबक सिखाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो सभी साथियों को बस इतने कहकर वीडियो को बाइंड अप करूंगा, पुनः बात दोहराऊंगा, Sindhu घाटी सभ्यता का नाम बदलना का मैं पुरजोर विरोध करता हूं, जो उसका नाम है वही रहने दें। और सेकंड चीज़ें, अब आप जहां पर भी हो, जिला, ब्लॉक, गांव, जहां पर भी आप हो, आपकी जिम्मेदारी आपके सांस्कृतिक धरोहर स्थलों को संरक्षित करना और खोज के सबके सामने निकालना। जरूरी नहीं है कि हर वीडियो को आप लाइव कर सके, लेकिन हाँ उसको लिखने की जरूर कोशिश करो। लिख के अगर आप हम तक पहुंचाएंगे तो कहीं ना कहीं तमाम युवा साथी पढ़ेंगे। और बहुत सारे मेरे ऐसे युवा साथी हैं जो ट्राइबलों पे पीएचडी कर रहे हैं, आदिवासियों की संस्कृति पे पीएचडी कर रहे हैं, तो वो इन तमाम चीज़ों को लिखते जा रहे हैं। बस आपकी ज़रूरत है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी ऐसी फोटोज आई हैं जहाँ पर बहुत सारे महान राजाओं की गुफाएं और नीचे सुरंगें पता चली है और बहुत सारे खजाने का स्थल भी पता चले हैं। मैं सबके सामने प्रस्तुत नहीं कर पाया, लेकिन उनको मैं लिखने की कोशिश जरूर कर रहा हूँ। ये मेरे हाथ में देखिए कॉपी पेज डायरी है, मैं रोज़ एक से दो घंटे तमाम चीज़ें लिखता हूँ ताकि मैं आने वाली जो हमारी पीढ़ी।